Hello students, welcome to VAYU LEARNING। तो हम पढ़ रहे हैं chapter cell cycle and cell division, जिसमें हमने M-Phase स्टार्ट करी थी। M-Phase के अंदर जो है वो हम Prophase जो पहली स्टेज है उसकी वो पढ़ चुके हैं। अब आज हम बात करेंगे उसकी जो सेकंड स्टेज आती है Metaphase, उसके बारे में बात करेंगे। तो Metaphase में हम क्या देख रहे हैं, कब स्टार्ट हो जाएगी Metaphase, हमें कैसे पता चलेगा? जब पूरी तरह से न्यूक्लियर एनवलप डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। मतलब क्या हुआ इसका, यहाँ पर माइटोसिस शुरू हो गई है। अब जब न्यूक्लियर एनवलप नहीं है तो क्रोमोसोम आराम से कहाँ पे स्प्रेड हो जाएंगे, साइटोप्लाज्म में स्प्रेड हो जाएंगे। अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि इस स्टेज में कंडेंसेशन जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है और हम क्रोमोसोम को ईजिली माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने क्या देखा कि Metaphase के जो क्रोमोसोम है इसमें दो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं जो सेंट्रोमियर से जो है अटैच्ड हैं। तो यहाँ पर अब जो मेन चीज़ आ रही है जो हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है, जहाँ पे Metaphase के अंदर है वो स्मॉल डिस्क शेप स्ट्रक्चर जो होंगे at the surface of centromere, जिनको हम बोलते हैं काइनेटोकोर्स, ये देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब ये हमारा क्रोमोसोम है, एक ये क्रोमेटिड है और एक ये क्रोमेटिड है। ओके, तो यहाँ पर सेंट्रोमियर के सरफेस पे जो क्रोमेटिड वन, मतलब ये वाला क्रोमेटिड है और दूसरा क्रोमेटिड ये है, ठीक है, ये वाला क्रोमेटिड एक, ये वाला क्रोमेटिड। तो जो फर्स्ट वाला क्रोमेटिड है एक उसके सरफेस पे काइनेटोकोर है, स्मॉल डिस्क शेप स्ट्रक्चर, और सेकंड वाला क्रोमेटिड है उसके सरफेस पे स्मॉल डिस्क शेप स्ट्रक्चर है। इसको हम बोल रहे हैं काइनेटोकोर। अब ये काइनेटोकोर करते क्या हैं, ये चीज़ है। ये काइनेटोकोर क्या करते हैं, they serve as the site of attachment of spindle fibers to the chromosome that are moved into position at the center of the cell. यहाँ पर हम ये जो क्रोमेटिड देख रहे हैं इसके ऊपर जो ये काइनेटोकोर हैं ये क्या कर रहे हैं, जो सेंट्रोसोम से स्पिंडल फाइबर्स आ रहे हैं उनको क्रोमोसोम से अटैच करवा रहे हैं। इनका काम ये है अटैचमेंट का, स्पिंडल फाइबर्स के अटैचमेंट का काम जो है ये काइनेटोकोर्स करवाते हैं। यानी हमें दोनों क्रोमेटिड्स पे काइनेटोकोर्स देखने को मिल रहे हैं और हम क्या देख रहे हैं कि स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो इससे अटैच हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, तो Metaphase का जो मेन पॉइंट है वो क्या है, Metaphase is characterized by all the chromosome coming to lie at the equator with one chromatid of each chromosome connected by its kinetochore to spindle fiber from one pole and its sister chromatid connected by its kinetochore to spindle fiber from opposite pole. देखो यहाँ पर एक ये वाला सिस्टर क्रोमेटिड, एक ये सिस्टर क्रोमेटिड है, ठीक है। तो इसके ऊपर जो काइनेटोकोर है, तो जो इधर वाला जो सेंट्रोसोम है उससे स्पिंडल फाइबर जो निकल रहा है वो इस वाले काइनेटोकोर से अटैच्ड है, और यहाँ वाला जो उसके अपोजिट सेंट्रोसोम है उससे जो स्पिंडल फाइबर्स निकल रहे हैं वो दूसरा वाला जो क्रोमेटिड है, सिस्टर क्रोमेटिड, जितने भी क्रोमोसोम हैं उनके ऊपर जो काइनेटोकोर प्रेजेंट है उससे अटैच्ड है। एक बात तो ये है। दूसरी बात यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जितने भी क्रोमोसोम्स हैं ये कहाँ पे अलाइन हो गए हैं, ये सेंटर में अलाइन हो गए हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, the plane of alignment of chromosome at the Metaphase is refer to as Metaphase plate. यानी जो सेंटर में हमारे क्रोमोसोम अलाइन होंगे, यानी इक्वेटर पे अलाइन होंगे, इक्वेटोरियल प्लेन बोल रहे हैं हम इसको। इसको हम और क्या नाम दे सकते हैं, इसको हम नाम दे सकते हैं Metaphase प्लेट। ये जो है ये Metaphase प्लेट है, ये Metaphase प्लेट है, ओके।
अब इसके बाद मेन की फीचर हमने अभी क्या देखा Metaphase का, तो यही फीचर है, स्पिंडल फाइबर्स काइनेटोकोर से अटैच करेंगे क्रोमोसोम को, ठीक है, यानी काइनेटोकोर्स जो है वो क्रोमोसोम को स्पिंडल फाइबर से अटैच कर रहे हैं, ये बात बोल रही जा रही है। दूसरा पॉइंट क्या है, chromosomes are move to spindle equator. Chromosomes कहाँ पे आ गए, इक्वेटोरियल प्लेन में आ गए, जिसको हम Metaphase प्लेट की बात हो रही है उस पर अलाइन हो गए हैं। ये मेन फीचर है किसके, Metaphase के। अब इसके बाद जो है वो नेक्स्ट स्टेज है, अ, एनाफेज स्टेज, जो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।